ओके, नमस्ते, hello people, how are you, केम छो, कसकाय एवरीवन, क्या हाल चाल है आप सभी के? नमस्ते, सत श्री अकाल दोस्तों। So yes, Indian contract act हमारा चल रहा था और आज से बहुत ही प्यारी सीरीज हम लोग शुरू करने जा रहे हैं। रात से आज को, आज रात से हम लोग शुरू करने वाले हैं, क्या हम लोग शुरू करने वाले हैं लॉ ऑफ टॉर्ट। 9 बजे शुरू होगा वो लेक्चर और चलेगा 12, 12:30, कभी 1, कभी 2, कभी 3, कभी 4। सो हम लोग जो है बहुत सारे सेशंस करेंगे। एंड यस, आ जाइए फर्स्ट ऑफ ऑल सभी लोग, स्वागत है आप सभी का वंस अगेन। इंस्टा पे मैंने रिप्लाई नहीं किया क्या साक्षी यार, आई एम सो सॉरी यार, मैंने सच्ची बता रहा हूँ मैं देख नहीं पाया हूँ। साक्षी पक्का कर दूंगा मैं, पक्का प्रॉमिस, वादा रहा, मैं पक्का करता हूँ, मेरे को थोड़ा समय मिले पक्का मैं सारे रिप्लाई करूंगा। आई एम सो सॉरी, बहुत लोग के मैसेजेस के मैं रिप्लाई नहीं कर पाया, I am so sorry for that Sakshi ji. Okay yes, तो मुझे बताओ जल्दी से सभी लोग, आज रात को जो लेक्चर्स होने वाले हैं, सच्ची में तैयार हो? एकदम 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 तैयार हो, पक्की बात है? चलिए okay, so yes, contract act हमारा चल रहा था, आई थिंक वो पहले हम लोग रिवीजन शुरू करते हैं। आ जाइए सभी लोग, ओके आ जाइए। थैंक यू सो मच जितने भी लोग मुझे बिलेटेड हैप्पी बर्थडे कर रहे हैं। Okay okay, self obsessed, okay भैया, चलिए भाई आ जाइए, आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, सारे आ जाओ। चलिए भाई, so yes, now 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 we are we are we are we are moving ahead. Last lecture में हम कंसीडरेशन पढ़ रहे थे, याद है क्या आपको? चलिए कुछ जल्दी से रिवीजन कर लेते हैं, फटाफट रिवीजन कर लेते हैं। आ जाइए सभी लोग, स्वागत है आप सभी का। यहां से अभी हम लोग आगे बढ़ेंगे। कंसीडरेशन को लैटिन में क्या कहते हैं? जल्दी से मुझे आंसर आना चाहिए। कंसीडरेशन को लैटिन में हम क्या कहते हैं, जल्दी बताओ। कंसीडरेशन को हम लैटिन में क्या कहते हैं? कंसीडरेशन को हम लैटिन में कहते हैं क्विड प्रो क्यो। सही है कि गलत है बताओ? कंसीडरेशन को हम लैटिन में कहते हैं क्विड प्रो क्यो, सही है कि गलत है बोलो ना, अरे बोलो ना। चलिए ओके, मुझे बताओ कंसीडरेशन कौन से सेक्शन में डिफाइंड है? It is defined under section 2 clause D, section 2 clause D में कंसीडरेशन डिफाइंड है। बहुत ही बढ़िया। कंसीडरेशन कुछ करने के लिए भी होता है, कुछ ना करने के लिए भी होता है। ट्रू और false? Answer is yes. Consideration is for act and also for abstinence. Consideration past present future तीनों चलता है, हाँ या ना? कंसीडरेशन पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर तीनों चलता है, तो answer is yes. Consideration past भी हो सकता है, प्रेजेंट भी हो सकता है, as well as consideration future भी हो सकता है दोस्तों। कंसीडरेशन कौन डिसाइड करता है, प्रॉमिसर की प्रॉमिसी? जल्दी से बताओ। कंसीडरेशन कौन डिसाइड करता है, प्रॉमिसर की प्रॉमिसी?
Come on tell me, consideration कौन डिसाइड करता है, प्रॉमिसर की प्रॉमिसी? तो प्रॉमिसर डिसाइड करता है कंसीडरेशन, लेकिन आता कहां से है कंसीडरेशन? आता है प्रॉमिसी और एनी अदर पर्सन। आता कहां से बेटा? प्रॉमिसी और एनी अदर पर्सन। कहां से आता है बच्चे? प्रॉमिसी और एनी अदर पर्सन। कहां से आता है स्वीटहार्ट्स? प्रॉमिसी और any other person. Consideration promisee से भी आ सकता है, किसी और से भी आ सकता है। ये कौन से केस में डिसाइड हुआ था? कंसीडरेशन प्रोमिसी से भी आ सकता है, किसी और से भी आ सकता है। कौन से केस में डिसाइड हुआ था? ये डिसाइड हुआ था, ये डिसाइड हुआ था Chinnaiah versus Ramaiah. Very good, proud of you, wonderful everyone. चलिए, कंसीडरेशन कुछ होने और कुछ ना होने के लिए दोनों के लिए हो सकता है, एकदम सही जवाब है। कंसीडरेशन की कुछ वैल्यू होनी चाहिए, ट्रू और फॉल्स। कंसीडरेशन की कुछ वैल्यू होनी चाहिए, ट्रू और फॉल्स, ट्रू और फॉल्स एवरीवन। कंसीडरेशन की कुछ वैल्यू होनी चाहिए, ट्रू और फॉल्स। ना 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 ला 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 ला। चलिए वंडरफुल। कंसीडरेशन की कुछ वैल्यू होनी चाहिए, इट्स ट्रू। कंसीडरेशन रियल होना चाहिए, वेग इल्यूजरी नहीं होना चाहिए। कंसीडरेशन जो है वो रियल होना चाहिए, वेग इल्यूजरी नहीं होना चाहिए। कंसीडरेशन रियल होना चाहिए, वेग इल्यूजरी नहीं होना चाहिए। ये भी सच है, ये तो सच है कि भगवान है, है मगर फिर भी। अच्छा, consideration should be adequate, true और false? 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 Consideration should be adequate, true और फॉल्स? जल्दी से बताओ। तो consideration should be adequate, true और फॉल्स? तो दोस्तों कंसीडरेशन जो है वो, कंसीडरेशन जो है वो एडिक्वेट हो ये जरूरी नहीं है। तो बेटा ये फॉल्स होगा। जितने भी लोग ट्रू कह रहे हैं, तुम्हारे को क्या आन के आके तुम्हारे कान के नीचे चाटा खाना है तुमने? कंसीडरेशन शुड बी एडिक्वेट कहते हैं गधे लोग। कंसीडरेशन ना, consideration need not be adequate, जरूरी नहीं है कि कंसीडरेशन हो एडिक्वेट हो। यार यार बताया था ना, ये मेरा फोन एक लाख का है, मैं दस रुपए में बेचना चाहूं बेच सकता हूं क्या? ये फोन मेरा एक लाख का, मैं दस रुपए में बेचना चाहूं बेच सकता हूं क्या? अरे बेच सकता हूं ना यार, मेरी मर्जी है ना यार, मैं बेच सकता हूं, मर्जी है मेरी, मैं पागल इंसान हूं, कुत्ते ने काटा है मेरे को पागल ने, मैं बेचना चाहूं तो बेच सकता हूं, बिल्कुल बेच सकता हूं मैं। साक्षी कह रही है आज आप मोटे लग रहे हो सर।
मोटे लग रहे हो, मोटा लग रहा हूं मैं? अरे ये एक्चुअली थोड़ी शर्ट वैसी है, ये थोड़ी शर्ट वैसी है, बट ठीक है ना, लगना भी चाहिए ना थोड़ा। आपसे यही शर्ट पहन के आऊंगा रोज, ठीक है। चलिए ओके, अभी ध्यान देंगे, आ जाइए। सो यस, कंसीडरेशन बेटा एडिक्वेट हो ये जरूरी नहीं है बेटा। अगर शुड बी एडिक्वेट आता है तो फॉल्स होगा answer. Consideration need not be adequate, इसका आंसर क्या होगा ये बोलो। Consideration need not be adequate, इसका आंसर होगा true. Consideration need not be adequate, इसका आंसर क्या होगा? True. Need not be adequate का आंसर ट्रू होगा, ठीक है। नीड नॉट बी एडिक्वेट का आंसर ट्रू होगा। Okay sweethearts, lovely sweetheart. Consideration lawful होना चाहिए कि अनलॉफुल? जल्दी बताओ, कंसीडरेशन लॉफुल होना चाहिए कि unlawful? Come on, consideration lawful होना चाहिए कि अनलॉफुल? तो ये कंसीडरेशन लॉफुल होना चाहिए। Wonderful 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 wonderful. Consideration should be something more than what you are already bound to do. Consideration something should be something more than what you are already bound to do. True or false? Consideration should be something more than what you are already bound to do. Consideration कुछ ज्यादा का होना चाहिए जो आपको ऑलरेडी करना है। मैंने याद है क्लास टीचर का एग्जांपल दिया था, बहुत सारे एक वेटर दिया था एग्जांपल, याद आ रहा है क्या? <clears throat> कभी डेट पे गए हो? डेट पे किसी के साथ, कभी किसी के साथ डेट पे गए हो? गए हो क्या डेट पे? सर किस्मत ऐसी कहाँ सर हमारी, सर आपके जैसी किस्मत है सर। ऐसा ऐसे मेरे दिन बदलने वाले हैं भाई, देख लो, मैं बता रहा हूँ तुम्हारे को, मेरे दिन तो बदलने वाले हैं। अभी डेटिंग शेटिंग चालू करूंगा हाँ, मैं बता रहा तुम्हारे को मैं। अच्छा जैसे तुम्हें आज पता है क्या? अच्छा चलो इस पे आते हैं पॉइंट पे, चलो ये वाला पॉइंट खत्म करते हैं फिर बताता हूँ। एक बात बताता हूँ अच्छी वाली, एक चीज दिखाता हूँ, मस्त चीज दिखाता हूँ। सर क्या दिखाने वाले हो? अरे तुमको मजा आ जाएगा देख के, बट दिखाता हूँ, बट अभी उसके पहले यस ये वाले पॉइंट को डिस्कस कर लेते हैं। Consideration should be something more than what you are already bound to do. जो आपको ऑलरेडी करना था कंसीडरेशन उससे कुछ ज्यादा का होना चाहिए। आंसर ये इसका है यस। याद है हमने टीचर का एग्जांपल दिया था कि अगर आपने स्कूल फीस भरी और टीचर पढ़ाने के पैसे मांगता है स्कूल में, तो वो कंसीडरेशन वैलिड नहीं है, क्योंकि यार teacher is already bound to teach, तो उसी बात के वो पैसे नहीं मांग सकता। लेकिन वो होम ट्यूशन दे तो पैसे मांग सकता है। यस, मान लीजिए मैं रेस्टोरेंट में खाना खाने गया तो वेटर मेरे से पैसे मांग रहा है, I am not bound to pay because he is already bound to work, उसको ऑलरेडी उस बात के पैसे मिलते हैं, तो मैं उस चीज के लिए उसको पे नहीं करूंगा। लेकिन अगर वो मेरे को घर तक छोड़ता है, ठीक है, मेरी गाड़ी साफ करके देता है, तो मैं उसको पैसे दूंगा, यस, बिकॉज वो कुछ ज्यादा का कर रहा है। अगर जो आपको ऑलरेडी करना था उससे ज्यादा का करते हो, वो ही कंसीडरेशन वैलिड है। जो आपको ऑलरेडी करना था उसी बात के आप पैसे नहीं मांग सकते, जो आपको ऑलरेडी करना था उसी बात के आप पैसे नहीं मांग सकते। मुझे बताइए ये वाला पॉइंट समझ में आया क्या सभी को? मुझे बताइए ये वाला पॉइंट समझ में आया क्या? एक्स्ट्रा वर्क कर रहे हो तो पैसे मिलेंगे, अदरवाइज नहीं। एकदम करेक्ट है। एक्स्ट्रा वर्क कर रहे हो तो पैसे मिलेंगे, अदरवाइज नहीं मिलेंगे। आईफोन कह रहा है नहीं समझ में आया। अरे मेरे आईफोन, कल का लेक्चर नहीं देखा था क्या आप लोगों ने? दोस्तों क्यों ऐसा करते हो, क्यों छुट्टी मारते हो बीच बीच में से? मत किया करो, हाथ जोड़ता हूं तुम्हारे ऐसा बेटा। चलिए भाई साहब, एक चीज आप सभी से निवेदन है, आज रात से हम लॉ ऑफ टॉर्ट शुरू कर रहे हैं, वो तो आपको देखना ही देखना है। कोई भी एक बच्चा ऐसा नहीं होगा जो नहीं देखेगा। नहीं देखोगे तो घर आ जाऊंगा उठाने तुम्हारे को और बोलूंगा, लेक्चर ऑन करके बोलूंगा देखो। और Contract एक्ट जो चल रहा है बीच के मिसिंग मिस मत करना है बेटा, क्योंकि कल ही मैंने ये बताया है, कल मतलब परसों, जो मैं अभी पॉइंट फिर से एक्सप्लेन कर रहा हूं, इसलिए ऐसे स्किप मत करते जाओ ना बेटा, प्लीज रिक्वेस्ट है कि एकदम सिंपल सी लाइन लिखी हुई है, consideration should be something more than what you are already bound to do. जो ऑलरेडी करना है उसी बात के पैसे नहीं मांग सकते, उससे कुछ ज्यादा का करोगे तो पैसे मांग सकते हो, इतनी सी बात है। अरे मेरे बाप, तुम्हारे घर के सामने एक रोड है, उसमें लोग झाड़ू पोछा करते हैं, सरकार पैसा देती है, और वो लोग तुमसे पैसा मांगे तो क्या वैलिड है? नहीं है वैलिड। लेकिन तुम्हारे घर में आके झाड़ू पोछा करे और पैसे मांगे तो क्या वैलिड है? यस। जो ऑलरेडी उनको करना था उस बात के वो आपसे पैसे नहीं मांग सकते, लेकिन जो ऑलरेडी उनको करना था उस बात के वो पैसे आपसे नहीं मांग सकते, लेकिन अगर कुछ ज्यादा का करेंगे तो पैसे मांग सकते हैं। इतनी सा तो, इतना सा तो पॉइंट है। अब समझ आया आईफोन? और जिनको भी समझ नहीं आया था बताओ, बताओ अब समझ आया? बोलिए बॉस, जल्दी बताओ, है ना? अब समझ आ गया। चलिए, very good, proud of you, wonderful sweethearts. Okay, यहां तक हमने लास्ट लेक्चर में पढ़ा था, इसके आगे अभी हमें कंटिन्यू करना है। देखिए अब बहुत हो गया, स्लो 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 बहुत हो गया है ना, एक दिन में एक पेज भी नहीं कर रहे हैं हम लोग, बहुत आराम से चल रहे थे। लेकिन यहां से अब हम लोग हमारी थोड़ी सी गियर को शिफ्ट करेंगे, भगाएंगे नहीं चीजों को, बट बट हम लोग थोड़ा सा you know अभी हमारा एक स्पीड मेंटेन करेंगे जिससे हमारा कोर्स भी थोड़ा सा जल्दी कंप्लीट हो। हाँ मैं आपको ये बता रहा था, दिखा रहा था, मतलब दिखाऊं, दिखाऊं क्या एक चीज सच्ची वाली, अच्छी वाली, सच्ची में दिखाऊं एक चीज दिखाता हूं। आज पता है मैं लेक्चर कहां से ले रहा हूं? आज पता है मैं लेक्चर कहां से ले रहा हूं? दिखाऊं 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 दिखाऊं? क्लासरूम से लेक्चर ले रहा हूं आज मैं, क्लासरूम से। ये हमारी क्लासरूम है, ये है हमारी क्लासरूम। यहाँ पे मुझे आपके कमेंट्स दिखते हैं एंड ये हमारी क्लासरूम है। यहाँ पे बच्चे बैठते हैं, बच्चों को स्क्रीन दिखती है, वहाँ पे प्रोजेक्टर है, वो उधर वहाँ पे प्रोजेक्टर है, ये वाला ये प्रोजेक्टर है, तो बच्चों को यहाँ पे स्क्रीन दिखती है, बच्चे यहाँ बैठते हैं, इधर मेरे को देखते हैं, इधर टीवी में कमेंट्स दिखते हैं और ये ग्रीन पर्दा है। सो यस, आओगे एग्जीक्यूटिव में आप लोग फेस टू फेस बताओ, आओगे फेस टू फेस बताओ, आओगे आप लोग फेस टू फेस बताओ, आओगे आप लोग फेस टू फेस बताओ। कोई कह रहा है बट कैसे आएंगे, कैसे मतलब पुणे है, पुणे आओगे और क्या। आप पेरेंट्स से बात करोगे तो आएंगे, कोई कह रहा है बिल्कुल बात करेंगे, कोई बात है, घर से आना अलाउड नहीं है सर, पॉसिबल नहीं है। चलो ठीक है, कोई नहीं, बात की बात है, देखेंगे अभी। चलो ऑनलाइन तो नहीं तो है ही ना आपने, कोई दिक्कत नहीं है, इस पे आओ। चलिए ओके, चलिए भाई ओके, नाउ ध्यान देंगे एवरीवन, सभी लोग, स्वागत है आप सभी का वंस अगेन। आ जाइए जल्दी से, इसके आगे आप कंटिन्यू करते हैं। अच्छा मुझे बताओ, आप में से जितने भी लोग आज लेक्चर देख रहे हैं, मैं अगेन कह रहा हूं तीन दिन में मैं लॉ ऑफ टॉर्ट खत्म कर दूंगा। तीन दिन में मैं लॉ ऑफ टॉर्ट्स खत्म कर दूंगा, आज, कल और परसों। तुम में से एक भी बच्चा ऐसा नहीं होना चाहिए जो लेक्चर में बीच में छोड़ के जा रहा है। एटलीस्ट जितने लोग तुम्हारी क्लास में अस्सी नब्बे लोग जो रेगुलर रहते हैं, एटलीस्ट तुमसे तो मैं एक्सपेक्ट कर ही सकता हूं कि रात में नौ से बारह तो जब तक मैं लेक्चर एंड नहीं करूंगा तब तक आप लोग साथ रहोगे। बोलो प्रॉमिस। देखो प्रॉमिस करने के बाद तोड़ने का नहीं रहता है। प्रॉमिस बोलो, एकदम प्रॉमिस। बारह तो साढ़े बारह, एक तो एक, दो तो दो, तीन तो तीन, चार तो चार, जितने बजे तक पढ़ाऊंगा बैठोगे। प्रॉमिस। चलिए प्रॉमिस ले लिया मैंने आपका, देखते हैं। कोई कहता है पिंकी प्रॉमिस, वाह क्या बात है। जिन्होंने रिकॉर्डेड देख लिया वो फिर से देखेंगे। चलिए भाई ओके आ जाइए। चलिए जी एनीवे शुरू करते हैं, नेक्स्ट बढ़ते हैं, आ जाइए। कुछ केसेस ऐसे हैं जहां पे कंसीडरेशन ना हो तो भी चलता है, पता है आपको? कुछ केसेस ऐसे हैं जहां पे कंसीडरेशन ना हो तो भी चलता है, आज वो केसेस डिस्कस कर लेते हैं, आ जाओ। कुछ केसेस ऐसे हैं जहां पे कंसीडरेशन ना हो तो भी चलता है। शायद मैंने एक बताया था आपको, एक बताया था, एक ही बताया था बस, ज्यादा नहीं बताया था। एक है उनमें से, बोलो क्या? नेचुरल लव एंड अफेक्शन। बोलो कौन सा बेटा? नेचुरल लव एंड अफेक्शन। बोलो कौन सा है जाने मन? बोलो ना जाने मन, जाने मन, जाने मन, ओ मेरी जाने मन। नेचुरल लव एंड अफेक्शन मैंने आपको बताया था, लेकिन वो कैसा होना चाहिए बेटा? नेचुरल लव एंड अफेक्शन मैंने आपको बताया था वो कैसा होना चाहिए? नेचुरल लव एंड अफेक्शन वो कैसा होना चाहिए? वो होना चाहिए रिटर्न एंड रजिस्टर्ड। बोलिए कैसा होना चाहिए बेटा? रिटर्न एंड रजिस्टर्ड। वो कैसा होना चाहिए बेटा? Return and registered. बोलिए कैसा होना चाहिए जाने मन? Return and registered. मेरे को बताओ, एक था मियां, एक था मियां और उसकी थी मियां की बेगम। एक मियां था, मियां की बेगम थी। तो मियां ने अपनी बेगम को बोला, मियां ने अपनी बेगम को बोला, क्या बोला जानते हो मियां ने बेगम को अपनी? एक मियां भाई ने अपनी बेगम को बोले कि बेगम बेगम बेगम, ओ बेगम बेगम बेगम, मैं तुम्हें हर महीने पांच लाख रुपए दूंगा। हर महीने कितने रुपए दूंगा? पांच लाख रुपए हर महीने दूंगा, कहता है, है ना। मियां जी अपनी बेगम को कहते हैं मैं तुम्हें हर महीने पांच लाख रुपए दूंगा।
हर महीने पांच लाख रुपए दूंगा। और इसको रिटर्न करा लिया, रजिस्टर्ड करा लिया। इसको क्या करा लिया बेटा? रिटर्न करा लिया और रजिस्टर्ड करा लिया। इसको रिटर्न भी करा लिया और रजिस्टर्ड भी करा लिया। अब आप लोग मुझे आंसर दोगे, अगर मियां भाई ने देने से मना किए, क्या बेगम जी केस कर सकती है क्या? मियां जी ने अगर देने से मना किए तो क्या बेगम जी केस कर सकती है क्या? जल्दी बताओ। मियां जी ने अगर पैसा देने से मना किए तो क्या बेगम जी केस कर सकती है क्या? Answer is yes, because it's a written and registered contract. Contract, contract, very good sweethearts. आप में से कोई पुणे से है? आप में से कोई पुणे से है? पुणे से आप में से कोई पुणे से है? Anyone from Pune? अरे नहीं लिखने की जरूरत नहीं है, जो है वो बताओ कि हाँ है सर। तो आप लोग शायद फेस टू फेस आ सकते हो, अगर देखते हैं, वैसे बताएंगे फेस टू फेस हुआ तो, मतलब फ्री ऑफ कॉस्ट, पैसे नहीं लेंगे उसके, चिंता मत करो, बट देखते हैं चलो। ओके, cseet तो फ्री ऑफ कॉस्ट होता है ना अपना। चलिए जी, ओके, कोई नहीं, देखेंगे आगे, अब इस पे आ जाओ। चलिए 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 आइए। यहां तक हमने लास्ट लेक्चर में पढ़ लिया था, इसके आगे हम लोग कंटिन्यू कर रहे हैं। Here we go sweethearts, हम लोग पढ़ रहे हैं कौन से कौन से ऐसे केसेस हैं जहां पे कंसिडरेशन ना हो तो भी चलता है। हमने सबसे पहला केस देखा, अगर आपके कॉन्ट्रैक्ट रिटर्न और रजिस्टर्ड है, अगर आप नेचुरल लव एंड अफेक्शन से कोई भी कॉन्ट्रैक्ट रिटर्न एंड रजिस्टर्ड बनाते हो, नेचुरल लव एंड अफेक्शन से कोई भी कॉन्ट्रैक्ट आप रिटर्न एंड रजिस्टर्ड बनाते हो तो उसमें एक वे कंसिडरेशन हो तो भी चलता है, टू वे ना हो तो भी चलता है। दूसरा है, पास्ट में आपने किसी के लिए कुछ काम किया था, पास्ट में आपने किसी के लिए कुछ काम किया था, पास्ट में आपने क्या किया था, किसी के लिए कुछ काम किया था। ध्यान देंगे आप सभी लोग, ठीक है, ध्यान देना दोस्तों। एक बार की बात है, एक बार की बात है, एक बार की बात है, बार मतलब बार बार पीने वाला बार, एक बार की बात है, बार की, समझ समझ रहे हैं, समझ रहे हैं, सेंस ऑफ ह्यूमर देखो मेरा, अभी ध्यान देना एवरीवन। एक बार की बात है, बार मतलब बा, पीने वाले बार की। एक बार की बात है कि वहां पे एक लड़की आई थी, एक बार में एक लड़की आई थी, बार में, तो एक बार में एक लड़की आई थी, वो बहुत टल्ली होके दारू पी ली उसने, टल्ली होके दारू पी ली, गाली बकने लगी अपने बॉयफ्रेंड को, गाली बकने लगी अपने बॉयफ्रेंड को, गंदी गंदी गाली बकियां बकी उसने, बहन की, माँ की, बाप की, भाई की, ऐसी गंदी गंदी गाली बकी पूछो मत। मैं गया उसके पास, मैंने कहा क्या हो गया बेबी, बेबी नहीं मतलब क्या हो गया डियर, तो उसने सब बताई मेरे को। फिर उसने बस मेरे को एक ही चीज, बहुत ही लुढ़क गई थी वो, वहीं सो गई वो। तो मैं उसको उसका एड्रेस वेड्रेस उसके पर्स वर्स से चेक करके उसके घर पे ड्रॉप किया, मैंने उसको उसके घर पे ड्रॉप किया, ठीक है। अब मैंने जब उसको उसके घर पे ड्रॉप किया तो सुबह जब वो उठी, सुबह जब वो उठी और जब मैं उसको उसके घर में दिखा, मतलब हम लोग, मैं अलग था वो अलग थी, ऐसा तुम गलत मत समझना कि एक ही घर पे थे तो कुछ आ, गंदे लोग हट। तो जैसे ही वो सुबह उठी तो उसने देखा कि मैंने उसको उसके घर छोड़ दिया है, तो उसने मुझे प्रॉमिस किया, उसने मुझे प्रॉमिस किया कि मैं आपको एक कार गिफ्ट करूँगी एज आपने कल रात को मेरी हेल्प की, एज आपने कल रात को मेरी हेल्प की मैं आपको कार गिफ्ट करूँगी। मुझे बताओ क्या ये कंसीडरेशन वैलिड है कि नहीं है? आप लोग बताओ ये कंसीडरेशन वैलिड है कि नहीं है? ये कंसीडरेशन वैलिड है कि नहीं है? जल्दी बताओ, ये कंसीडरेशन वैलिड है कि नहीं है? ये कंसीडरेशन बिल्कुल वैलिड है क्योंकि ये पास्ट कंसीडरेशन है। मेरी तरफ से जो हुआ वो पास्ट था, उसकी तरफ से जो होगा वो तो बात का होगा, लेकिन मेरी तरफ से पास्ट था। क्या हमारे देश में पास्ट कंसीडरेशन वैलिड है? आंसर इज यस। आपने किसी की हेल्प की थी और वो व्यक्ति वॉलंटरी, मतलब खुद से कुछ आपको प्रॉमिस कर रहा है, वो व्यक्ति खुद से आपको कुछ प्रॉमिस कर रहा है, तो ये कंसीडरेशन बिल्कुल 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 वैलिड है, बिल्कुल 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 वैलिड है, बिल्कुल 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 वैलिड है, वैलिड है, वैलिड है। ओके स्वीटहार्ट्स, याद रहेगा सभी को। सो क्या हमारे देश में पास्ट कंसीडरेशन वैलिड है? आंसर इज यस। हमारे देश में पास्ट कंसीडरेशन जितने भी होते हैं वो सारे के सारे वैलिड होते हैं। इसको रिटर्न होने की जरूरत नहीं है, सिर्फ नेचुरल लव एंड अफेक्शन वाला रिटर्न एंड रजिस्टर्ड चाहिए, ये वाला रिटर्न एंड रजिस्टर्ड नहीं हुआ तो भी चलता है। फिर है नेक्स्ट, फिर है नेक्स्ट टाइम बार डेट। अगर टाइम बार डेट है तो अगर राइटिंग में साइन करके कोई व्यक्ति प्रॉमिस कर दे पैसा पे करने का, तो ये भी कॉन्ट्रैक्ट वैलिड है। सर मतलब, मतलब मैं समझाता हूं। आज आपने मेरे से पांच लाख रुपए लिए और आपने बोला सर रात को लौटाएँगे। आज आपने मेरे से पांच लाख रुपए लिए और मेरे को बोला सर रात को आपके पांच लाख रुपए आपको लौटा देंगे, रात को आपके पांच लाख रुपए आपको लौटा देंगे, रात को आपने पांच लाख रुपए लौटाया नहीं। तो आप जानते हैं कि अगर से सामने वाले ने अपना कॉन्ट्रैक्ट परफॉर्म नहीं किया तो आपके पास तीन साल का टाइम होता है केस करने का, बस। मतलब आज रात को अगर आपने मुझे पैसा नहीं लौटाया, मेरे पास कल से तीन साल का टाइम है आप पे केस करने का, कल से तीन साल का टाइम है आप पे केस करने का। अगर तीन साल में मैं केस नहीं करता तो फिर उसके बाद कोर्ट मेरा केस एक्सेप्ट नहीं करेगी, कोर्ट मेरा केस एक्सेप्ट नहीं करेगी और वो बन जाएगा टाइम बार्ड डेट। क्या बन जाएगा? टाइम बार्ड डेट। मतलब एक ऐसा डेट, ऐसी उधारी मेरी जिसका समय निकल चुका है। लेकिन अगर मान लीजिए तीन साल तक मैं मान लो कोर्ट में नहीं गया और तीन साल बाद आप मेरे को मिले और मैंने आपको बोला ए मेरा पैसा दो ना रे, ए दो ना मेरा पैसा।
तुमने बोले सर पैसा तो नहीं देंगे, मैंने कहा चलो एक कागज में लिख के दे दो कि तुम्हें मुझे पैसा देने का है, तो तुमने कागज में लिख के दे दिया साइन करके कि तुम मुझे पैसा दोगे। <clears throat> ध्यान से सुनना, अगर टाइम निकल जाने के बाद, मतलब तीन साल खत्म हो जाने के बाद, जिस पार्टी को पैसा देना था वो कागज में लिख के दे देती है अक्नॉलेजमेंट कि मैं पैसा दूँगी, राइटिंग में साइन करके, राइटिंग में साइन करके दे देती है, तो कॉन्ट्रैक्ट वैलिड हो जाता है। राइटिंग में साइन करके अगर दे देती है तो कॉन्ट्रैक्ट वैलिड हो जाता है। मतलब नहीं समझा सर, मैं समझाता हूं ना बेटा, मैं क्या चने बेचने आया हूं। सुनो मेरी जान, बेबी, बाबू, सोना, सुनो यार, आपने आज मेरे से पैसा लिया बेटा, आपने बोला रात को लौटाएँगे सर, आपने रात बीत गई बेटा नहीं लौटाया, तो मेरे पास तीन साल का टाइम है बेटा आप पे केस करने का। अगर मैंने आप पे तीन साल में केस नहीं किया बेटा तो उसे कहते हैं टाइम बार डेट। अब मेरी कोर्ट हेल्प नहीं करेगी बेटा, लेकिन तीन साल बाद अगर आप मुझे कागज में लिख के दे दो बेटा कि हाँ सर हम पैसा लौटाएँगे आपका, तो वो वैलिड कॉन्ट्रैक्ट बन जाता है बेटा। तीन साल बाद मेरे से तो आपको कुछ मिलने, मिलने नहीं वाला, लेकिन फिर भी कागज में राइटिंग में साइन करके आप लिख देते हो कि हम पैसा लौटाएँगे सर आपका, तो वो वैलिड कॉन्ट्रैक्ट है। और सर अगर आप हम लिखने से मना कर दे तो सर, तो मैं कुछ नहीं कर सकता आपका, समझ रहे हैं? इसे कहते हैं टाइम बार डेट। अगर टाइम बार डेट है दोस्तों, अगर टाइम बार डेट है और पार्टी, अगर टाइम बार डेट है और पार्टी क्या कर रही है, राइटिंग में साइन करके कुछ एक्सेप्ट प्रॉमिस कर देती है, राइटिंग में साइन करके क्या कर देती है बेटा, प्रॉमिस कर देती है। देखो राइटिंग में, राइटिंग में साइन करके प्रॉमिस कर देती है, तो वो कॉन्ट्रैक्ट वैलिड बन जाएगा। मुझे बताओ ये वाला पॉइंट समझ आया क्या? मुझे बताओ ये वाला पॉइंट समझ आया क्या? तीन साल के बाद केस नहीं हो सकता बेटा, इसलिए उसको टाइम बार डेट कहते हैं। तीन साल के बाद केस नहीं हो सकता इसलिए उसे टाइम बार कहते हैं। एक स्पेसिफिक टाइम में ही आपको केस करना है, एक्स्ट्रा टाइम नहीं मिलता। साक्षी बोलिए जाने मन, ये वाला पॉइंट समझ आया क्या सभी को दोस्तों? सर पेंसिल में डबल टैप करने से इरेजर आ जाती है, तुम्हारी मादी इरेजर नहीं आ रही इसमें तो, डबल टैप करने से तो ये ले इरेजर आ जाती है डबल टैप करने से। जय हो बेटे, क्या कर रहे हो? आ जाओ भाई, आइए भाई, चलिए ओके आ जाओ। यस नेक्स्ट है बेटा, ध्यान देना। चलिए बॉस, अच्छा अब मैं आपसे क्वेश्चन पूछूँगा, आप लोग आंसर दोगे, दोगे क्या आंसर? चलो ठीक है, ठीक है आंसर देना, ठीक है। एक हुस्न परी जाने जहाँ सबसे हँसी सबसे जमा एक लड़की आई, और लड़की मेरे को बोली, अभी आज पता है क्या क्या हुआ, मैं प्रोफेशनल का लेक्चर ले रहा था, सच्ची कहानी मजाक नहीं, तुम्हारी कसम, लेक्चर ले रहा था मैं CS प्रोफेशनल का, एकदम से कोई सीए की लड़की थी, क्लास के अंदर आ गई, क्लास के अंदर आ गई और वो फोटो खींच के ले गई मेरा।
समझ नहीं आया साला मेरे को, ऐसा क्यों की होगी उसने। आई इधर तक आई, फोटो खींची और निकल गई। हद है यार, मैंने बोला साला। चलिए भाई, सिमरन कह रही है सर राइटिंग में वैलिड होने के बाद तीन साल बाद केस कर सकते हैं क्या? नहीं, राइटिंग में जब लिख के दिया वहां से भी तीन साल ही मिलते हैं, वहां से भी तीन साल ही मिलते हैं बेटा। चलिए भाई ओके आ जाओ, ओके मूविंग ऑन। दिव्यांशी कहती है सेलिब्रिटी वाली फीलिंग आई होगी, सेलिब्रिटी वाली, सेलिब्रिटी वाली फीलिंग आई होगी कहती है। अबे तो उसने सेल्फी थोड़ी निकाली जो सेलिब्रिटी वाली फोटो आई होगी, खुद ही फोटो खींच, मेरा फोटो खींच के ले गई बस। चलिए भाई ओके आ जाओ, <clears throat> आ जाओ भाई, अभी ध्यान देंगे एवरीवन, क्या मालूम क्या क्या करते लोग। चलिए हाँ, क्वेश्चन, क्वेश्चन पूछ रहा था मैंने अपनी एक छोटी सी दूर की प्यारी गर्लफ्रेंड को, एक मेरी छोटी सी गर्लफ्रेंड है, प्यारी सी नन्ही सी मुन्नी सी इतनी सी है बेटा, एक गर्लफ्रेंड है मेरी, ठीक है, उसको मैंने क्या किया बेटा, ध्यान से सुनना, पांच लाख रुपए का लोन दिया। पैंतीस साल की है वो, पैंतीस, थर्टी फाइव, लेकिन है छोटी बहुत। पैंतीस साल की मेरी एक गर्लफ्रेंड है छोटी सी, उसको मैंने पांच लाख रुपए दिए और उसने बोली आज लौटा दूंगी। आज उसने लौटाई नहीं, मेरे पास तीन साल का टाइम था, मैंने केस किया नहीं तीन साल में। तीन साल बाद मैं कोर्ट जाऊंगा तो क्या मेरा कोर्ट केस एक्सेप्ट करेगी बताओ? क्या मेरा केस कोर्ट एक्सेप्ट करेगी? तो केस मेरा कोर्ट तो एक्सेप्ट करने वाली है नहीं, केस तो है मेरा कोर्ट तो एक्सेप्ट करने वाली है नहीं, है ना, मेरा केस तो कोर्ट एक्सेप्ट करने वाली है नहीं दोस्तों, ये बात तो तय है। ओके कूल, यहां तक तो एकदम सिंपल है कि कोर्ट जो है मेरा केस एक्सेप्ट करने वाली नहीं है, है ना, ये बात तो एकदम तय हो गई कि कोर्ट जो है मेरा केस एक्सेप्ट नहीं करेगी। लेकिन तीन साल बाद वो लड़की मुझे कागज में लिख के दे दे कि मैं तुम्हें पैसा दूंगी, तो राइटिंग करके साइन करके, तो क्या ये कॉन्ट्रैक्ट वैलिड हो जाएगा बताओ? क्या ये कॉन्ट्रैक्ट वैलिड हो जाएगा? क्या ये कॉन्ट्रैक्ट वैलिड हो जाएगा? आंसर इज यस। उसके बाद आप केस कर सकते हो, यस, उसके बाद आप केस कर सकते हो अगर नहीं दिया तो। Very good very good very good, I am so proud यार, लवली स्वीटहार्ट लवली, ऐसे ही पढ़ो बस, बहुत बढ़िया। और तुम लोग रोज डेली लेक्चर अटेंड किया करो, डेली लेक्चर अटेंड किया करो ना, क्यों बीच बीच में चले जाते हो, क्यों नहीं, क्यों रहा नहीं जाता ना मेरे को तुम्हारे बिना यार, समझो यार। एक दिन कल तुम्हारा लेक्चर नहीं लिया मैंने, तुम्हें पता है कितना रोया हूं मैं कल रात को, तकिए गीले हो गए मेरे रो रो के, क्या बताऊं तुम्हारे को। चलिए भाई आ जाओ। ओके, बर्थडे कैसा रहा आपका? बर्थडे तुम्हारे से मिला जूम मीटिंग में इसलिए अच्छा था, बाकी तो अदरवाइज सूना सूना लग रहा था। तुम लोगों से जूम मीटिंग में बातें हुई तो उसके बाद थोड़ा अच्छा लगा। चलिए भाई ओके आ जाओ।
आज मेरा बर्थडे है, चलिए जिनका भी बर्थडे है हैप्पी बर्थडे टू यू, भगवान आपको 200 बच्चे दे। बहुत बढ़िया बेटा, 200 बच्चे दे भगवान आपको। 100 को CS कराओ, 100 को सीए, एक नंबर। सेकंड पॉइंट फिर से समझाओ, ध्यान नहीं देना एक बार में, फिर से समझाओ वालों, ध्यान मत देना तुम कभी क्लास में। आओ भाई चलिए। सो पहले के तीन पॉइंट फिर से देख लीजिए। सबसे पहला पॉइंट था बेटा कि अगर से दो लोग प्यार मोहब्बत में है और, अ, एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति को वादा करता है, भली दूसरे से कंसिडरेशन नहीं आ रहा, लेकिन अगर वो रिटर्न एंड रजिस्टर्ड है तो वो को-, वैलिड कॉन्ट्रैक्ट होगा। हस्बैंड ने वाइफ को वादा किया पैसे देगा, रिटर्न एंड रजिस्टर्ड कर लिया तो वैलिड कॉन्ट्रैक्ट होगा। दूसरा है, दूसरा है पास कंसिडरेशन। बाबू एक ल-, याद एग्जाम्पल याद नहीं रखते ना तुम लोग, वो गड़बड़ हो जाती है। लिख लिया करो ना बेटा एग्जाम्पल को, याद करो वो एग्जाम्पल। मैंने एक लड़की को, एक बार की बात है कि एक लड़की टल्ली पड़ी थी एक बार में, बार में, बार में, उसको मैंने घर छोड़ा, सुबह उठी तो कहीं मैं तुम्हें कार गिफ्ट करूंगी, तो क्या वो कॉन्ट्रैक्ट वैलिड होगा? आंसर इज यस। भली मेरी तरफ से उस समय कुछ नहीं मिलने वाला, मेरी तरफ से कब मिला है? पास्ट में, मैंने उसकी सिर्फ हेल्प की है, उसको घर छोड़ा है और मेरे को कार गिफ्ट करने का वादा कर रही है, क्या ये कॉन्ट्रैक्ट वैलिड होगा? हाँ, यही है सेकंड वाला कि भैया अगर हमारे देश में पास्ट कंसिडरेशन वैलिड है। तीसरा है promise to pay time bar debt. अगर आपको किसी पे केस करना है तीन साल में करना पड़ता है, तीन साल में केस नहीं किया तो कोर्ट आपका केस एक्सेप्ट नहीं करेगी, लेकिन तीन साल बाद कोई राइटिंग में साइन करके दे दे कि वो पैसे देगा तो ये वैलिड कॉन्ट्रैक्ट बन जाता है। चौथा है एजेंसी। चौथा कौन सा है स्वीट हार्ट? चौथा है बेटा एजेंसी। बोलो चौथा कौन सा है, जल्दी से बोलो चौथा कौन सा है, जल्दी बोलो। चौथा है एजेंसी, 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 एजेंसी। आपको पता है एजेंट मतलब क्या होता है? एजेंट मतलब पता है आपको एजेंट मतलब क्या होता है? Do you know meaning of agent दोस्तों? एजेंट मतलब क्या है पता है आपको? क्या होता है एजेंट मतलब? मैंने तुमको अपॉइंट किया कि मेरी दुकान बेच दो, मेरा एजेंट बनके, तो तुम मेरे कौन हो गए? एजेंट। मैं पानीपुरी बेचता हूं, मैंने तुम्हें अपॉइंट किया कि मेरे बिहाफ में पानीपुरी सेल करो, तो तुम मेरे कौन हो गए? एजेंट। बात समझ रहे हैं? तुम मेरे कौन हो गए बेटा? तुम हो गए मेरे एजेंट बेटा। तुम मेरे कौन हो गए बेटा? तुम हो गए मेरे एजेंट हो गए तुम लोग मेरे बेटा। बात समझ रहे हैं? तुम लोग कौन हो गए बच्चा मेरे? तुम लोग हो गए मेरे बच्चा एजेंट हो गए तुम लोग मेरे बच्चा, एजेंट हो गए तुम लोग मेरे बच्चा। ओके बच्चा, एजेंट बनने के लिए कंसीडरेशन की जरूरत नहीं है। एजेंट बनने के लिए कंसीडरेशन की जरूरत नहीं है।
ठीक है, एजेंट बनने के लिए कंसीडरेशन की जरूरत नहीं है। जैसे मान लो से फॉर एग्जांपल हमारी क्लास में शिवम यादव है, शिवम यादव ना उसको ना अपनी घर बेचना था, तो शिवम यादव ने मे-, अब उसको मेरे को अपना एजेंट बनाया और मैंने घर बेच दिया शिवम यादव के बिहाफ में। अगर मैं इससे पैसे ना लूं तो भी कॉन्ट्रैक्ट वैलिड होगा। एजेंट बनने के लिए कंसीडरेशन नहीं हुआ तो भी चलता है। मनोज कुमार की शादी थी, इसने बोला सर मेरे बिहाफ में आप शादी कर लो, ओ सॉरी पॉसिबल नहीं है। इसने बोला मेन काम मैं करूंगा, मेन काम मैं करूंगा, बाकी की फॉर्मेलिटीज आप करो। मैंने कहा भाई मैं समझ नहीं पा रहा हूं कि कौन सा मेन काम होता है और कौन सी फॉर्मेलिटीज होती है। तो कहता है सर फेरे लेना, मंगलसूत्र, वो क्या होता है, सिंदूर, ये सब फॉर्मेलिटीज होती है, और मेन काम सॉरी ओके अभी ध्यान देंगे एवरीवन, आ जाइए। सो ये जो है मनोज कुमार जो है, इसने कहा मेरे बिहाफ में सर मेरी वाली से आप शादी कर लो, मेरे बिहाफ में मेरी वाली से आप शादी कर लो, मेरे बिहाफ में मेरी वाली से आप शादी कर लो एज अ एजेंट, ठीक है। सो वैसे यहाँ पे ज्यादा हो गया, इतना कोई नहीं करता, बट यस हमारे देश में दोस्तों एजेंट किसी भी चीज के लिए हो सकता है, घर बेचने के लिए, बिजनेस के लिए, ठीक है, कुछ आपके छोटे छोटे मोटे काम है उसके लिए आप एजेंट अपॉइंट कर सकते हैं। और एजेंट को अपॉइंट करने के लिए अगर पैसा नहीं दिया तो भी कॉन्ट्रैक्ट वैलिड है, तो भी कॉन्ट्रैक्ट वैलिड है। एजेंसी में कंसीडरेशन की जरूरत नहीं है बेटा, एजेंसी में कंसीडरेशन की जरूरत नहीं है। I repeat, agency में कंसीडरेशन की जरूरत नहीं है। I repeat, agency में कंसीडरेशन की जरूरत नहीं है। I repeat again, agency में कंसीडरेशन की जरूरत नहीं है। और लास्ट है गिफ्ट एक्चुअली पेड, लास्ट है गिफ्ट एक्चुअली पेड, ठीक है, लास्ट है गिफ्ट एक्चुअली पेड। अगर आपने गिफ्ट दे दिया, मान लीजिए, अच्छा मेरी शादी हुई तो आप लोग आओगे मेरी शादी में? बताओ, अगले साल हो जाएगी, मैं अभी से बता रहा हूं तुम्हारे को, अगले साल हो जाएगी। आओगे मेरी शादी में आप लोग? आओगे? सारे कह रहे हैं आएंगे, सारे कह रहे हैं आएंगे, हे, सारे कह रहे हैं आएंगे, बच्चे कह रहे हैं ऐसा। चलो, साक्षी कह रही है क्रश की शादी में कौन जाता है? ओ साक्षी जी क्या बता रहे हो। चलिए ओके साक्षी जी कट जाएगा देखो। आइए भाई पढ़ाई करो साक्षी जी, पढ़ाई करो, पढ़ाई में ही स-, सार है सब जिंदगी का। आओ भाई, मान लीजिए आप मेरी शादी में आए और आपको खाना पसंद नहीं आया, लेकिन आप लोगों ने पता है कार, शादी में आके मुझे एक कार गिफ्ट की, कार गिफ्ट की आपने मुझे एक, ठीक है, मान लीजिए आपने मुझे गिफ्ट की ऑडी Q seven मेरे को बहुत अच्छी लगती है, तो आपने मुझे ऑडी क्यू सेवन गिफ्ट की, ठीक है, और आप लोगों ने खाना खाया लेकिन आपको खाना पसंद नहीं आया, आप कार गिफ्ट कर दिए। आपने बोले सर का रात का काम हो जाने देते हैं, सुबह सुबह कार लेने चलेंगे। रात का काम मतलब ये पार्टी का काम हो जाए, उसके बाद सुबह सुबह कार लेने चलेंगे वापस। तो सुबह सुबह तुम वापस आ गए, मैं उठा ही था, तुम आ गए। तुमने कहा सर हमारी कार वापस दो। मैंने कहा क्यों? तुमने कहा सर आपने ही बताया था कंसिडरेशन टू वे होना चाहिए, आपकी तरफ से हमें कुछ नहीं मिला, वो सड़ा सा खाना खाया भी नहीं हमने, तो हमारी कार हमें वापस चाहिए। मेरे को बताओ कार वापस मिलेगी कि नहीं मिलेगी? मेरे को बताओ कार वापस मिलेगी कि नहीं मिलेगी? कार वापस मिलेगी कि नहीं मिलेगी? कार वापस नहीं मिलेगी because completed gift is a contract. ऐसे में तो पांच साल पहले मैंने अपनी एक्स को एक रिंग गिफ्ट किया था, वो भी मुझे मिल जानी चाहिए, नहीं मिली ना, गई ना वो तो उसी के साथ में। मैंने अपनी, जब मैं ट्वे-, ट्वेल्थ में एक गर्लफ्रेंड थी मेरी, उसको टेडी बियर गिफ्ट किया था। टेडी बियर ढाई हजार रुपए का लिया था उस समय जब मैं ट्वेल्थ में था, ढाई हजार रुपए का टेडी बियर गिफ्ट किया था। दुख होता है अब, अब दुख होता है क्यों गिफ्ट किया था। ओके, टेडी बियर गिफ्ट किया था, क्या अभी जाके वापस ले सकता हूं? नहीं। Completed gift is a contract, एक बार गिफ्ट दे दिया तो वापस नहीं ले सकते। Completed gift is a contract, completed gift is a contract. बोलो क्या? Completed gift is a contract, completed gift is a contract, completed gift is a contract. फिर से बोलो क्या? Completed gift is a contract. ठीक है मयंक, गिफ्ट डीड बना सकते हो आप उसके लिए। चलिए ओके, बताइए, completed gift is a contract. So yes, एकदम सिंपल है। सो पांच ऐसे केसेस हैं जहां पे कंसीडरेशन ना हो तो भी कॉन्ट्रैक्ट वैलिड है। पांचों केसेस के नाम लिखते हैं, आ जाओ इधर साइड में, पांचों केसेस के नाम लिखते हैं। पहला कौन सा है बोलो? पहला कौन सा है? लव, लव लगाता है लव, लव एंड अफेक्शन। पहला है लव एंड अफेक्शन, लेकिन ये कैसा होना चाहिए? राइटिंग में होना चाहिए, रिटर्न होना चाहिए और ये रजिस्टर्ड होना चाहिए। तो कंसीडरेशन नहीं हुआ तो भी चलता है। दूसरा है पास्ट कंसीडरेशन, चलते हैं हमारे देश में, पास्ट कंसीडरेशन चलता है हमारे देश में। तीसरा है अगर टाइम बार्ड डेट है, अगर टाइम बार्ड डेट है और सामने वाला प्रॉमिस करता है राइटिंग में, सामने वाला प्रॉमिस करता है राइटिंग में, सामने वाला प्रॉमिस करता है तो भी ये कॉन्ट्रैक्ट वैलिड है। ठीक है। चौथा है एजेंसी और पांचवा है कंप्लीटेड गिफ्ट।
यस, तो ये पाँच केसेस हैं बेटा जहाँ पे कंसीडरेशन ना हो तो भी चलता है। बोलो ये पाँचों के पाँचों समझ में आया क्या, मगज में आया क्या? चैरिटी भी है ना, साक्षी कह रही है, साक्षी यस चैरिटी गिफ्ट में आ गया ना वो। Yes yes sweethearts, tell me sweethearts, बोलो स्वीट हार्ट्स। यार तुम लोग आओ ना पुणे यार, कैसे कर रहे हो यार, तुम लोग सामने बैठोगे कितना मजा। अभी पता है एग्जीक्यूटिव में इतना मजा आता है पढ़ाने में, सब लोग सामने रहते हैं तो। ऑनलाइन में भी आता है मजा, फेस टू फेस में भी आता है, दोनों में आता है, बट फेस टू फेस में क्या है, थोड़ा सा सामने वाले दिखता है ना तो अच्छा लगता है। चलिए ओके, जैन जी कहते हैं कि सर फिर से बताओ कंप्लीटेड गिफ्ट वाला। अरे यार जैन जी, एजेंसी वाला गिफ्ट वाला फिर से बताओ कहते हैं। अरे बेटा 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 बेटा, मैंने आपको अपॉइंट किया मेरा एजेंट कुछ बेचने के लिए कि मेरे बिहाफ में मेरा फोन बेच दो, तो आपने मेरे बिहाफ में मेरा फोन बेच दिया, आपने मेरे बिहाफ में मेरा फोन बेच दिया, क्या ये कॉन्ट्रैक्ट वैलिड है? हाँ। और मैंने आपको इसके पैसे नहीं दिए तो भी कॉन्ट्रैक्ट वैलिड है? हाँ। एजेंसी में पैसे की जरूरत नहीं है। और गिफ्ट में कहता है कि एक बार किसी को गिफ्ट दे दिया तो दे दिया, फिर वापस नहीं मिलेगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है रे, कोई दिक्कत नहीं है साक्षी जी। ओके, कोई कह रहा है आप फेस टू फेस भी ऐसे ही पढ़ाते हो क्या? ऐसे ही मतलब एक ही तरीका है भाई पढ़ाने का। चलिए भाई मूविंग ऑन एवरीवन, आ जाइए सभी लोग। तो यहाँ तक हमारा ये कंप्लीट हो चुका है, वंडरफुल। आज हम करेंगे टाइप्स ऑफ कॉन्ट्रैक्ट, आ जाइए, चलिए मजा आएगा आपको टाइप्स ऑफ कॉन्ट्रैक्ट में। हियर वी गो, आ जाओ दोस्तों मेरे प्यारे प्यारे, आइए भाई आज हम करेंगे टाइप्स ऑफ कॉन्ट्रैक्ट। आ जाइए जल्दी से। सबसे पहला मुझे बताओ, आप लोग बताओगे फटाफट, हाँ बहुत सारी डेफिनेशंस करेंगे हम लोग, आप लोग जल्दी जल्दी आंसर दो। सबसे पहले मुझे बताओ आप लोग वैलिड कॉन्ट्रैक्ट की डेफिनेशन और सेक्शन आप लोग बताओगे। वैलिड कॉन्ट्रैक्ट डिफाइंड है सेक्शन टू क्लॉज एच में, इसका मतलब क्या है? An agreement enforceable by law. इसका मतलब क्या है? An agreement enforceable by law, correct है। दूसरा है अग्रीमेंट का बताओ, अग्रीमेंट का बताओ सेक्शन टू क्लॉज ई का, every promise and every set of promises forming consideration for each other ठीक है, ओके। ये दो आपको पता हो, मेरे को याद है क्या? ये दो डेफिनेशन आपको याद है कि नहीं है, जल्दी से बताओ। हैंडराइटिंग मेरी अच्छी है ना एकदम, है ना? हैंडराइटिंग अच्छी है ना? नहीं भी है तो अच्छी बोलो सालो, मारूँगा नहीं तो बता रहा हूँ मैं। बोलो बोलो सर, सबसे नंबर वन हैंडराइटिंग किसकी? Modi sir, Modi sir. सबसे अच्छी हैंडराइटिंग किसकी? मोदी। बोलना है बेटा तुम्हारे को, पहले बता रहा हूँ मैं। हाँ, ऐसा बोलना, देखो बचपन से मैं डॉक्टर बनना चाहता था, इसलिए हैंडराइटिंग मैंने उस प्रकार से सीखा, लेकिन फिर प्लान चेंज हो गया ना, अब हैंडराइटिंग चेंज नहीं हो पाई। पर चलिए ओके, आ जाओ, ठीक है। current affairs की क्लास हो जाएगी रिज्यूम आपकी परसों से, मंडे से। कुड़ियां ने टक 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 टक। चलिए ओके भाई, ओके ओके भाई, तो ये एकदम सिंपल है, एकदम आसान है, एकदम इजी है, याद रहेगा सभी को, पक्की बात है। आशा करता हूं यस आप सभी को ये याद रहेगा। ये दो डेफिनेशन तो एटलीस्ट याद रहेगी। चलो एक क्वेश्चन पूछता हूं, आंसर देना। Every agreement which is enforceable by law is a contract, true और false? Every agreement which is enforceable by law is a contract, answer is true, very good. अब आंसर देना, every agreement is contract, every agreement is contract. तो every agreement is not contract because जब तक एनफोर्सेबिलिटी नहीं होगी तब तक वो कॉन्ट्रैक्ट नहीं बनेगा। Very good guys, very good guys, very good. चलिए अब हम पढ़ेंगे आज वॉइड अग्रीमेंट क्या होता है। Void agreement, void agreement is an agreement, is an agreement which is, which is not enforceable by law, which is not enforceable by law. ऐसे अग्रीमेंट जो लॉ के द्वारा एनफोर्सेबल नहीं है वो है वॉइड अग्रीमेंट। ऐसे अग्रीमेंट जो लॉ के द्वारा एनफोर्सेबल नहीं है उसे हम कहते हैं वॉइड अग्रीमेंट। मैं फिर से कहूँगा, ऐसे अग्रीमेंट जो लॉ के द्वारा एनफोर्सेबल नहीं है उसे हम कहते हैं वॉइड अग्रीमेंट दोस्तों, ठीक है। ऐसे अग्रीमेंट जो लॉ के द्वारा एनफोर्सेबल नहीं है उसे हम कहते हैं वॉइड अग्रीमेंट। फिर से समझना, ऐसे अग्रीमेंट जो लॉ के द्वारा एनफोर्सेबल नहीं है। मेरे को बताओ, क्या माइनर के साथ अग्रीमेंट किया तो लॉ के द्वारा एनफोर्सेबल है क्या? नहीं, तो ये हो गया वॉइड अग्रीमेंट। अगर किसी कोई अग्रीमेंट पॉसिबल नहीं है तो क्या वो एनफोर्सेबल है? नहीं, तो वो हो गया वॉइड अग्रीमेंट। कोई अग्रीमेंट जिसमें दोनों पार्टी की सोच नहीं मिल रही, मीटिंग ऑफ माइंड नहीं है, same thing in same sense, consensus item नहीं है, तो क्या वो एनफोर्सेबल है? नहीं, तो वो हो गया वॉइड अग्रीमेंट। वॉइड अग्रीमेंट को कहते हैं वॉइड एब इनिशियो, और इसको हम कहते हैं वॉइड फ्रॉम वेरी बिगिनिंग। क्या कहते हैं बेटा इसको हम? इसको हम कहते हैं वॉइड फ्रॉम वेरी बिगिनिंग, इसे हम कहते हैं वॉइड एब इनिशियो, इसे हम कहते हैं वॉइड फ्रॉम वेरी बिगिनिंग, इसे हम कहते हैं void ab initio. Void agreement को हम कहते हैं an agreement which is not enforceable by law. इसका सेक्शन बताओ मुझे, चलो जल्दी से इसका सेक्शन बताओ, कौन बताएगा मुझे वॉइड अग्रीमेंट का सेक्शन? जिसने बताया उसको एक करोड़ रुपए का इनाम अब्बड़ सर की तरफ से, एक करोड़ रुपए का क्या इनाम अब्बड़ सर की तरफ से, एक करोड़ रुपए। Answer is section two clause G, G for गोरी, G for gorilla, G for, G for, चलिए ओके, बस गंदा मत लिख देना कुछ, ठीक है। गांधी कोई कहता है, G for Gandhi, okay very good, D for okay. Ananya Srivastava कहती है I will shoot you, I will shoot you लिखती है वो, हम्म, आई विल शूट यू, वाह अनन्या जी। आइए भाई चलिए मूविंग ऑन, आ जाओ भाई, चलिए भाई मूविंग ऑन। कनक कहती है सर मेरे को भी इग्नोर करते हैं, कोई शक, कोई शक? <laughs> अरे मेरा मतलब है, मेरा मतलब है कि नहीं यार ऐसे नहीं करते यार कनक जी, हम लोग इग्नोर इग्नोर तो मैंने तो आज तक कभी किसी को इग्नोर नहीं किया। ये सरासर झूठ है जो मेरे पे गंदे इल्जाम लगाए जाते हैं। मैं, मैं इसकी आवाज उठाऊंगा, एक मैं इस पे धरना पे बैठने वाला हूं मैं एक। चलिए ओके आ जाओ भाई, ओके मूविंग ऑन, चलिए भाई आ जाओ। प्रिया कहती है आप दो दिन से इग्नोर कर रहे हैं। प्रिया यार हो गया, कर रहे हैं तो कर रहे हैं यार, अभी क्या बोले, अभी कर रहे हैं प्रिया जी इग्नोर, मजा आती है हमारे को। चलिए ओके, कोई कहता है मुझे यूनिक की टीचिंग बहुत अच्छी लगती है, कोई शक इसमें बोलना चाहिए मुझे। अभी ध्यान देंगे एवरीवन, चलिए गाइस ध्यान से सुनना मेरी बात को, ध्यान से सुनेंगे सभी लोग मेरी बात, ओके ध्यान देना सभी लोग। चलिए आ जाओ, आपको चलो नजारा दिखाता हूं, नजारा नजारा दिखाता, अरे नहीं यार नजारा दिखा नहीं पाऊंगा, सॉरी नजारा दिखा नहीं पाऊंगा, ये कनेक्ट रहता है ना, कनेक्शन चला गया तो कैसे नजारा दिखाऊं। आया क्या कनेक्शन? ओके चलो नजारा दिखाता हूं, एक काम करता हूँ, ये हमारी क्लासरूम है, वो खिड़की के सामने पता है क्या कोई रहता है उधर, दिख रहा है क्या? दिख रहा है क्या? वो खिड़की दिख रही है क्या उधर दूर? खिड़की दिख रही क्या उधर दूर? देखो अब वहां खिड़की में कोई रहती है, पता है क्या आपको? रहती वो उधर, उसका नंबर भी है मेरे पास। एक दिन हम कॉल में बात कर रहे थे, एक दिन हम कॉल पे बात कर रहे थे, उससे वो उधर से देखती रहती मेरे को, मैं उसको देखता रहता। तो हम एक दिन उसने कॉल किया और मेरे को बोलती है मैं तुमसे शादी कर लूंगी अगर तुम उड़ के मेरे पास आ गए। कहती है मैं तुमसे शादी कर लूंगी अगर तुम उड़ के दो सेकंड में ये खिड़की से निकल के मेरे घर आ गए तो, दो सेकंड में। मुझे बताइए, मैंने कहा हाँ मैं आ रहा हूं।
मुझे बताओ ये कॉन्ट्रैक्ट क्या होगा, वैलिड कॉन्ट्रैक्ट की वॉइड अग्रीमेंट? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, वैलिड कॉन्ट्रैक्ट की वॉइड अग्रीमेंट। तो answer is this is void agreement, this is totally not enforceable by law. ये स्टार्टिंग से एनफोर्सेबल नहीं है भाई, स्टार्टिंग से ये पॉसिबल नहीं है, एनफोर्सेबल नहीं है। कोई चीज माइनर के साथ आप अग्रीमेंट करते हैं वॉइड अग्रीमेंट, पॉसिबल नहीं है वॉइड अग्रीमेंट, सर्टेनिटी नहीं है वॉइड अग्रीमेंट, दोनों पार्टी की सोच नहीं मिल रही वॉइड अग्रीमेंट, ठीक है ना। आप बे-, आपने बेवड़े के साथ किया, पागल के साथ किया, तो ये सब कॉन्ट्रैक्ट कौन से कॉन्ट्रैक्ट बन ही नहीं पाते। ये, ये होते हैं वॉइड अग्रीमेंट, ऐसे अग्रीमेंट जो एनफोर्सेबल नहीं है और वो भी स्टार्टिंग से नहीं है, इसे हम कहते हैं वॉइड अग्रीमेंट। फिर से बोलिए क्या कहते हैं बेटा इसको हम, बेटा जी इसको हम क्या कहते हैं जल्दी से बताओ। इसे हम कहते हैं वॉइड अग्रीमेंट, इसे हम कहते हैं वॉइड अग्रीमेंट। बात समझ रहे हैं क्या कहते हैं जल्दी से बताओ? वॉइड अग्रीमेंट कहते हैं, वॉइड अग्रीमेंट। एक लड़की मुझे कहती है कि मैं तुम्हें वो दूंगी, वो भी दूंगी, वो भी दूंगी और वो तो दूंगी ही दूंगी अगर तुम मुझे एक लाख रुपए देते हो तो। मैंने कहा मुझे चलेगा, ये लो एक लाख रुपए, वो, वो भी, वो, वो भी और वो तो दो ही। ये बताओ कॉन्ट्रैक्ट जो है वैलिड है कि वॉइड है? जल्दी बताओ, कॉन्ट्रैक्ट वैलिड है कि वॉइड है? जल्दी बताओ, कॉन्ट्रैक्ट वैलिड है कि वॉइड अग्रीमेंट है? This is void agreement. क्यों ये वॉइड अग्रीमेंट है? बिकॉज सर्टेनिटी नहीं है, सर्टेनिटी नहीं है, स्टार्टिंग से ही अग्रीमेंट लॉ के द्वारा एनफोर्सेबल नहीं कहलाएगा। It will be a void agreement, it will be a void agreement. आप सभी को वॉइड अग्रीमेंट समझ में आया? जो अग्रीमेंट स्टार्टिंग से एनफोर्सेबल नहीं है उसे हम वॉइड अग्रीमेंट कहते हैं। एकदम सिंपल है क्या? बोलो ना जाने मन, बोलो। सर आपने मेरा कॉल मैसेज पिक नहीं किया बर्थडे विश के लिए। अरे मैंने अपने घर वालों का नहीं कर पाया रे, कल इतना सब था। राशि कहती है एक और बार समझा दो ना, ऋषि कहते हैं एक और बार समझा दो ना, एक और बार समझा देते हैं ना, पर पहली बार में ध्यान दिया करो ना ऋषि जी। ऋषि जी किसके ख्यालों में खोए हो? ऐसे ख-, तुम लोग ख्यालों में रहते ना, मैं बता रहा हूं आके बेटा एक दो बार एकदम बार बार मैं तीन बार रिपीट करूंगा अब से ना, वहीं आके तुम्हारे घर आके बेटा उल्टा टांगूंगा प-, पंखे पे तुम्हारे को, और पंखा चलाऊंगा धड़ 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 धड़, घूमोगे ना तब तुम्हारा दिमाग ठिकाने में आएगा। वो तुम्हारा क्या घुटने में आ गया है, तो उल्टा टांगना पड़ेगा घुटने से दिमाग यहां तक आने के लिए तुम्हारे को एक्सरसाइज करनी पड़ेगी उसके लिए। पढ़ाई में ध्यान नहीं, फिर से रिपीट करो ना, है ही क्या इसमें मेरी भाई। ऐसे अग्रीमेंट जो स्टार्टिंग से एनफोर्सेबल नहीं है, और what do mean by starting से एनफोर्सेबल नहीं है? अरे माइनर के साथ किया, पागल के साथ किया, बेवड़े से किया, पॉसिबिलिटीज नहीं है उसमें, सर्टेनिटी नहीं है, मीटिंग ऑफ माइंड नहीं है, अगर वो वाला लेक्चर नहीं देखा है आपने असेंशियल्स ऑफ वैलिड कॉन्ट्रैक्ट वाला तो, तो घंटा कुछ नहीं समझना, ठीक है। ये तभी समझेगा जब आपने वो देखा है पहले वाले लेक्चर जो जिसमें हमने पढ़े थे, क्या अपन ने वो पढ़ा था ना, क्या कहते हैं, कौन कौन से असेंशियल्स है कॉन्ट्रैक्ट को वैलिड बनाने के लिए, capacity to contract, free consent, तो वो तो सबसे बेसिक है। तो इसलिए कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में अगर आप डायरेक्टली दसवें लेक्चर से घुसोगे कुछ नहीं समझेगा बेटा। इसलिए मैं हमेशा से स्टार्टिंग डे वन से कहा था कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में बीच में स्किप मत करना बेटा, अगर किए हो तो उसको देख लो, नहीं तो बहुत दिक्कत जाएगी आपको, ठीक है। चलिए भाई आ जाओ, ओके <clears throat> ओके भाई आ जाओ, अभी ध्यान देना एवरीवन। सो इसे कहते हैं वॉइड अग्रीमेंट। ऐसे अग्रीमेंट जो लॉ के द्वारा एनफोर्सेबल नहीं है उसे हम कहते हैं वॉइड अग्रीमेंट, उसे हम कहते हैं वॉइड अब इनिशियो, उसे हम कहते हैं void from the very beginning. क्या कहते हैं जल्दी बताओ उसे हम, उसे हम कहते हैं void from the very beginning. एकदम आसान है, एकदम इजी है, याद रहेगा। चलिए भाई, shall we move? Answer is yes. Next आता है वॉइड कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है। नेक्स्ट आता है वॉइड कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है। Void contract, void contract defined है सेक्शन टू क्लॉज जे में। वॉइड कॉन्ट्रैक्ट डिफाइंड है सेक्शन टू क्लॉज जे में बेटा। वॉइड कॉन्ट्रैक्ट कहां डिफाइंड है बेटा? Section two clause J, J, J for jolly, Julie. Section two clause J में डिफाइंड है वॉइड कॉन्ट्रैक्ट बेटा। क्या कहता है वॉइड कॉन्ट्रैक्ट? ध्यान देना सभी लोग बेटा। वॉइड कॉन्ट्रैक्ट क्या कहता है बच्चा? वॉइड कॉन्ट्रैक्ट कहता है, वॉइड कॉन्ट्रैक्ट कहता है बेटा, वॉइड कॉन्ट्रैक्ट कहता है बेटा, एक मिनट बेटा इसको रब कर ले बेटा, हाँ जी। वॉइड कॉन्ट्रैक्ट कहता है a contract which ceases to be enforceable, a contract which ceases to be enforceable is void contract. ऐसा कॉन्ट्रैक्ट, ऐसा कॉन्ट्रैक्ट जो पहले एनफोर्सेबल था बाद में नहीं है, इसे हम कहते हैं वॉइड कॉन्ट्रैक्ट। हमने अभी पढ़ा वॉइड अग्रीमेंट। अगर स्टार्टिंग से कोई चीज एनफोर्सेबल नहीं है तो वो वॉइड अग्रीमेंट, और कोई कॉन्ट्रैक्ट पहले एनफोर्सेबल था बाद में एनफोर्सेबल नहीं है, उससे हम कहते हैं वॉइड कॉन्ट्रैक्ट। एग्जाम्पल समझना ध्यान से। ठीक आ रही थी तुम्हारे कारण चली गई, अभी ध्यान देना एवरीवन। वॉइड कॉन्ट्रैक्ट क्या होता है? मैंने तुम्हें एक करोड़ रुपए दिया और मैंने कहा मेरे को रोज रात को एक बॉटल लाके देना दारू की। मैंने तुम्हें एक करोड़ रुपए दिया और मैंने कहा रोज रात को एक बॉटल लाके देना एक साल तक, एक साल तक। और हम हैं महाराष्ट्र में, क्या ये कॉन्ट्रैक्ट वैलिड है? आंसर इज यस। महाराष्ट्र में दारू पीना अलाउड है। आपने एक करोड़ लिए, दारू लाके दोगे, मैं आपकी दारू पीऊंगा एक साल तक। कब तक हमने कॉन्ट्रैक्ट किया बेटा? एक साल तक। क्या ये कॉन्ट्रैक्ट वैलिड है? Answer is yes. लेकिन एकदम से क्या हुआ, तीन महीने बाद मोदी जी आ गए। मोदी जी ने बोला मित्रों आज रात 12 बजे से दारू बंद कर रहा हूं, जिस जिसको पीनी है आज पी लो, कल से नहीं मिलेगी। दारू सेहत के लिए नुकसानदायक है, कल से दारू बिल्कुल भी नहीं दूंगा। सुन लो सब लोग, जो भी दारू पीता हुआ दिखा जिंदा जला देंगे उसको। मोदी जी ने 3 महीने बाद आए और बोले दारू को बंद कर रहा हूं, दारू बैन कर रहे हैं कंट्री में। अब यार मैंने तो आपको 1 साल के पैसे दे के रखे हैं, हाँ, और आपने बोला 1 साल तक दारू की बोतल दोगे, दिए सिर्फ 3 महीने। 3 महीने बाद मोदी जी आ गए उंगली करने, कर दी चुल और बोल दिया दारू बैन हो गई। मेरे को बताओ हमारे कॉन्ट्रैक्ट का क्या होगा, वैलिड ही रहेगा कि वॉइड बन जाएगा? हमारे कॉन्ट्रैक्ट का क्या होगा, वैलिड ही रहेगा कि वॉइड बन जाएगा? हमारे कॉन्ट्रैक्ट का क्या होगा, जल्दी बताओ। हमारे कॉन्ट्रैक्ट का क्या होगा, वैलिड ही रहेगा कि वॉइड बन जाएगा? गाइस वॉइड बन जाएगा। ऐसे कॉन्ट्रैक्ट जो बन गए थे, बन गए थे उस समय तो वो वैलिड थे, अचानक से कोई चुल हो गई, अचानक से कोई चुल हो गई, तो ऐसे कॉन्ट्रैक्ट जो पहले वैलिड थे मित्रों, ऐसे, ऐसे कॉन्ट्रैक्ट जो पहले वैलिड थे लेकिन बाद में इलीगैलिटी हो गई, इम्पॉसिबिलिटी हो गई, तो वो वॉइड कॉन्ट्रैक्ट बन जाते हैं। एक और एग्जांपल लेना, एक और एग्जांपल लेना। मैंने आपको, मैंने आपको, मैंने आपको, मैंने आपको क्या खरीदोगे मेरे, मेरा, मेरा यार क्या खरीदोगे, सब खरीद लिया, वॉलेट खरीद लो चलो। मैंने आपको मेरा ये वॉलेट बेचने का वादा किया था, ठीक है, मैंने आपको ये वॉलेट बेचने का वादा किया था, ओके, वॉलेट बेचने का वादा किया था। अब हुआ क्या, ये वॉलेट बेचने का वादा किया मैंने आपको, आपने बोला सर परसों खरीदेंगे, मैंने कहा पैसे भी परसों देना, पर-, परसों वॉलेट लेके जाना। हुआ क्या, कल मेरे घर पे आग लग गई और वॉलेट भी जल गया। आज हमने कॉन्ट्रैक्ट कर लिया था, कॉन्ट्रैक्ट वैलिड हो गया था कि परसों आप आओगे, वॉलेट ले जाओगे, पैसा दोगे परसों। कल एकदम से क्या हुआ, आग लग गई। कल क्या हुआ, मेरी गर्लफ्रेंड घर पे आई थी, बड़ी हॉट थी, उसकी हॉटनेस की वजह से घर पे आग लग गई। समझ रहे हो, समझ रहे हो, घर पे क्या लग गई, आग लग गई। मुझे आप सिंपल सी बात बताओ, जैसे भी लग गया वो आपका कंसर्न नहीं है, आग लग गई ये इंपॉर्टेंट है, और मेरा वॉलेट जल के राख हो गया। हमारे कॉन्ट्रैक्ट का क्या होगा ये बताओ, हमारे कॉन्ट्रैक्ट का क्या होगा आप ये बताओ, वैलिड रहेगा कि वॉइड हो जाएगा? हमारे कॉन्ट्रैक्ट का क्या होगा आप ये बताओ, हमारा कॉन्ट्रैक्ट वॉइड हो जाएगा। सो बेटा अगर अग्रीमेंट स्टार्टिंग से एनफोर्सेबल नहीं है तो वो वॉइड अग्रीमेंट है। मैं फिर से कहता हूं, अगर अग्रीमेंट स्टार्टिंग से एनफोर्सेबल नहीं है तो वॉइड अग्रीमेंट है। अगर वो कॉन्ट्रैक्ट बन गया था, कॉन्ट्रैक्ट बनने के बाद उसकी एनफोर्सेबिलिटी जाती है तो it's a void contract. So what is the difference between void agreement and void contract? किसी ने पूछ लिया आपसे, cseet कर रहे हो, बताओ बेटा वॉइड अग्रीमेंट और वॉइड कॉन्ट्रैक्ट में क्या फर्क है? उसके मुंह पे आंसर मारना, बोलना स्टार्टिंग से एनफोर्सेबल नहीं है तो वॉइड अग्रीमेंट है बुढ़े, और अगर स्टार्टिंग में कॉन्ट्रैक्ट बन गया था मतलब एनफोर्सेबल था, बाद में उसकी एनफोर्सेबिलिटी चली गई तो वो वॉइड कॉन्ट्रैक्ट है बुढ़े। सुन ले बात, समझो, everyone very crystal clear तरीके से समझो। आपने कोई ऐसा अग्रीमेंट किया जो स्टार्टिंग से एनफोर्सेबल नहीं है, इट्स अ वॉइड अग्रीमेंट। आपने कोई ऐसा कॉन्ट्रैक्ट किया जो बन गया था कॉन्ट्रैक्ट, उस समय तो सब सही था, लेकिन अचानक से वो इलीगल हो गया, इम्पॉसिबल हो गया, तो वो बन जाता है वॉइड कॉन्ट्रैक्ट। मुझे बताइए वॉइड अग्रीमेंट वॉइड कॉन्ट्रैक्ट दोनों में फर्क समझ आया क्या? जल्दी बताओ फर्क समझ आया क्या? जल्दी से बताएंगे सभी लोग। Tell me guys, tell me guys. Okay sweethearts, okay sweethearts, okay sweethearts. अक्कै को नहीं समझा? अक्कै आपको नहीं समझा? अक्कै जी देखो आपको समझा देते हैं। आपने आज मेरे से अग्रीमेंट किया कि मोदी सर, ओ मोदी सर मेरे घर आके बताओ, एक सेकंड में मैं आपको एक करोड़ दूंगा, मैंने हाँ कह दिया, तो ये पॉसिबल ही नहीं है, स्टार्टिंग से नहीं है पॉसिबल। तो ये क्या बेटा वॉइड अग्रीमेंट बेटा, ये क्या बेटा वॉइड अग्रीमेंट। लेकिन तूने कहा मोदी सर आप दस दिन के अंदर मेरे घर आके बताओ मैं आपको एक करोड़ रुपए दूंगा, पॉसिबल है, तो ये कॉन्ट्रैक्ट वैलिड बन गया, मैंने एक्सेप्ट कर लिया, कॉन्ट्रैक्ट वैलिड बन गया। लेकिन अचानक से क्या हुआ, गवर्नमेंट ने बोला एक महीने तक कोई अपनी जगह से नहीं हिलेगा, जो भी हिला उसको मार दिया जाएगा, ये सरकार ने लॉ बना दिया। अब जब हमने कॉन्ट्रैक्ट किया कि मैं दस दिन में तेरे घर आऊंगा, तब तो कुछ ऐसा रूल ना था नहीं सरकार का, तो कॉन्ट्रैक्ट वैलिड था। लेकिन अचानक उसके कॉन्ट्रैक्ट बन गया, उसके बाद ऐसा रेस्ट्रिक्शन आया गवर्नमेंट का, तो ये हो जाएगा वॉइड कॉन्ट्रैक्ट। देखो बात समझना, स्टार्टिंग से ही पॉसिबल नहीं है तो वॉइड अग्रीमेंट, पहले पॉसिबल था बाद में इम्पॉसिबल हुआ तो वॉइड कॉन्ट्रैक्ट। आज सिगरेट पीना वैलिड है, मैंने आपको बोला कि आप मुझे सिगरेट ला के दो पांच दिन तक, तुम, मैंने कहा तुमको हर दिन के हजार रुपए दूंगा, तुमने एक्सेप्ट कर लिया, कॉन्ट्रैक्ट वैलिड है, आज सिगरेट पीना अलाउड है, वैलिड है। आज तुमने सिगरेट ला के दे दिया, मैंने हजार रुपए दे भी दिया, अब तुम्हें चार दिन ला के देना है और, लेकिन आज ही रात को अनाउंसमेंट हुआ कि कल से सिगरेट बिक, बिकना बैन है, इलीगल है, तो वो कॉन्ट्रैक्ट वॉइड कॉन्ट्रैक्ट बन जाएगा। ठीक है, ओके, सभी को आई होप समझ में आ गया। ओके चलिए, thank you so much everyone. Guys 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 guys, आज कितने बजे मिल रहे हैं हम लोग लॉ ऑफ टॉट के लिए? आज कितने बजे मिल रहे हैं हम लोग लॉ ऑफ टॉट के लिए? टेल मी गाइस, जोश एकदम स्टार्टिंग से हाई रखना, नौ बजे से लेके बारह बजे तक मचाएंगे मचाएंगे। नौ बजे से लेके बारह बजे तक आज हम लोग मचाने वाले हैं दोस्तों। So be ready for that everyone, be ready for that everyone, be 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 ready for that. धमाल करेंगे, मस्ती करेंगे। नौ बजे हम लोग लॉ ऑफ टॉट के साथ। आप लोग को कहीं नहीं जाना है, आप लोग को नौ बजे अपने मोबाइल और लैपटॉप पे बस खोल लेना है, बैठ लेना है, लेक्चर शुरू कर लेना है। बाकी काम मेरा है, आपका काम सिर्फ सुनना है और कमेंट करने का है। That's it everyone. सुनिए मेरी बात, नौ बजे का अनाउंसमेंट जो है आपके ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचना चाहिए। नब्बे लोग देख रहे हैं, 90 लोग देख रहे हैं, एक बंदा 80 लोग देख रहे हैं, एक बंदा अगर पांच-पांच लोगों के साथ भी शेयर करे तो 80 के हो जाएंगे। 80 इंटू 5 बताओ, मेरा गणित कमजोर है, 400 लोग देखेंगे। तो करो यार। पहले हमारे लेक्चर cseet में दो-दो हजार लोग देखते थे। जनवरी बैच में क्या है, थोड़े एडमिशंस कम है इसीलिए कम लोग हैं, लेकिन हमें उसको लेवल पे लेके जाना है और आपके सहयोग के बिना ये पॉसिबल नहीं है स्वीट हार्ट्स। तो प्लीज डू शेयर, इतना सा काम कर लीजिए करिए कि शेयर कीजिए करिए, शेयर कीजिए करिए, ठीक है। So yes, will be meeting everyone at 9 o'clock everyone. Thank you so much. We are done for the day for the contract. We will be meeting for contract at 4 PM everyone and 9 बजे लॉ ऑफ टॉट के लिए मिलते हैं। Thank you so much, love you guys, bye everyone. नहीं कर रहा हूं साक्षी जी, इग्नोर नहीं कर रहा हूं, जूम पे नहीं यूट्यूब पे होगा वो लेक्चर। सॉन्ग पक्का रात में सुनाता हूं। Thank you, love you sweethearts, bye bye everyone, take care of yourself and your family, bye.